एक गलतफहमी के चलते हुआ तलाक, लेकिन Suraj की बेगुनाही का मिला सबूत।
Vivaan को नपुंसक साबित करने के पैसे।
अब कैसे बचाएगी Chakor अपनी शादी?
Chakor राजवंशी, यह अदालत आपसे आखिरी बार पूछ रही है, आप अपने पति Suraj राजवंशी से तलाक लेकर हमेशा हमेशा के लिए अकेले रहना चाहती हैं?
जी your honour, हमें अपने पति से तलाक चाहिए।
वंशी, क्या आप अपनी पत्नी Chakor राजवंशी से तलाक लेकर हमेशा के लिए अलग होना चाहते हैं?
Chakor, तुम्हें कैसे समझाएं हम? हमने तुम्हें धोखा नहीं दिया है, तुम्हारी बहन की इज्जत बचाई है हमने। कैसी मजबूरी है ये, हम समझा नहीं सकते और तुम समझने को तैयार नहीं हो, मगर फिर भी हम तुम्हारी खुशी के लिए अपनी सारी खुशियों का गला घोट रहे हैं, क्योंकि तुम्ही ने तो कहा था प्यार बलिदान मांगता है।
मिस्टर Suraj राजवंशी, जवाब दीजिए।
जी जज साहब, हम भी तलाक के लिए तैयार हैं।
मैडम, कोर्ट को बताइए कि आपकी क्या मांग है। गुजारा भत्ता आप कितना लेंगे? एलिमनी।
Suraj ने पहले ही हमें बहुत दुख दिया है, अब हमें उससे और कुछ नहीं चाहिए।
आप दोनों इस पर साइन कर दीजिए। तो ठीक है, आज से आप दोनों पति पत्नी नहीं हैं। आज से आप दोनों पति पत्नी नहीं हैं। आज से आप दोनों पति पत्नी नहीं हैं। आज And the court is adjourned till tomorrow.
ये पढ़ लेना।
हम तुम्हारी कोई भी बात ना तो सुनना चाहते हैं और ना पढ़ना चाहते हैं।
ठीक है, जो मर्जी आए वो करो।
आपकी प्रजनन क्षमता बहुत ही कम है।
सारी रिपोर्ट एक ही चीज कह रही है, आप बाप नहीं बन सकते।
तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या जरूरत है यहाँ आने की? तुमसे कहा था ना कि तुम्हारे पैसे तुम्हारे तक पहुंच जाएंगे। हाँ, मरे जा रहे थे क्या?
नहीं आता तो क्या करता मैडम जी, हमने आपकी खातिर अपनी पूरी प्रोफेशनल लाइफ खतरे में डाल दी, और ऊपर से वो पागल औरत इमली, जिसकी गोली से हम मरते मरते बचे, और आप है कि हमारा फाइनल पेमेंट तक नहीं पहुंचा रही। आपकी जरूरत पूरी हो गई, लेकिन हमारी भी कुछ जरूरतें। सोचिए कि हमने आपके लिए इतना बड़ा रिस्क लिया, एक अच्छे भले तंदुरुस्त आदमी को आपके कहने पर हमने नपुंसक घोषित कर दिया। और जरा सोचिए कि विवान बाबू को अगर पता चल गया कि वो बिल्कुल ठीक है और उनकी पत्नी की कोख में उन्हीं का बच्चा है, तो वो तो हमको सीधा फांसी चढ़ा देंगे ना।
आवाज बंद, वरना हम तुझे अभी के अभी फांसी पे चढ़ा देंगे, समझा तू? ये पकड़ो और आइंदा से आजादगंज में दिखाई मत देना, वरना तुम जिंदा नहीं रहोगे। और तुम अच्छे से जानते हो कि लाशें गिराने में हम संकोच नहीं करते। और याद रखो, तुम्हारी मौत तक ये राज राज बन के रहना चाहिए कि इमली के पेट में विवान का बच्चा है।
ये डॉक्टर यहां क्या कर रहा है?
Thank God Vivaan भैया ने कुछ सुना नहीं।
क्यों आया यहाँ?
विवान भैया, वो हमारी तबीयत ठीक नहीं थी, हमने हॉस्पिटल फोन किया और उन्होंने इस डॉक्टर को भेज दिया। हम नहीं जानते थे ये वही डॉक्टर है जिसने आपको ना। और तुम निकलो यहाँ से अभी के अभी, और आइंदा आजादगंज के आसपास दिखाई भी मत देना। सुना नहीं तुमने? निकलो हमने कहा।
हम हम जा रहे हैं, हम हम जा रहे हैं।
वो
रागिनी, हम सिर्फ ये बताने के लिए आए थे कि सारी तैयारियां हो चुकी, कल सवेरे से डिलीवरी भी शुरू हो जाएगी। अब कामयाबी का रास्ता सिर्फ हमारे अगले कदम की प्रतीक्षा कर रहा है।
जी हाँ विवान भैया,
चलते हैं।
कामयाबी का रास्ता तुम्हारे नहीं हमारे कदमों की प्रतीक्षा करेगा। हमने तुमसे जितना काम लेना था हम ले चुके, अब ज्यादा दिन तुम्हारी जरूरत नहीं। जब तुम्हारा बच्चा पैदा होगा और तुम्हें पता चलेगा कि तुम ही उसके बाप हो, तब तक बहुत देर हो चुकी होगी और हम हम अपने सारे प्लान्स में कामयाब हो चुके होंगे। रागिनी, तेरा जवाब नहीं।
एक भी टैक्सी दिखाई नहीं दे रही। अब हम आजादगंज कैसे पहुंचेंगे?
आज टैक्सी की हड़ताल चल रही है, कहीं नहीं मिलेगी। आपको आजादगंज जाना है ना, तो ट्रेन से जाना पड़ेगा।
क्या ट्रेन?
जी हाँ।
कहो तो हम पहुंचाते हैं आजादगंज।
नहीं thank you, हमें तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना है।
तो क्या पूरी रात रास्ते पर गुजारोगी? तुम्हें जो चाहिए था वो मिल गया है ना? अब तो कानूनी तौर पर हम दोनों अलग हो चुके हैं, अब क्या फर्क पड़ता है?
सूरज तुम जाओ यहाँ से, हमें तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। रुकिए, क्या आप हमें आजादगंज तक लिफ्ट दे सकते हैं?
अरे ये तो वही मशहूर मैराथन रनर Chakor है। आइए आइए, जरूर छोड़ देंगे।
धन्यवाद।
लगता है आप लोगों की अभी अभी शादी हुई है। हम आप दोनों के बीच कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहते। आप लोग जाइए, हम किसी और से लिफ्ट ले लेंगे। Thank you.
अरे कैसी बात कर रही हैं, आइए साथ में बातें करते हुए जाएंगे, समय भी बीत जाएगा।
ठीक है, धन्यवाद।
हम दोनों कॉलेज में साथ थे और ये मेरे पीछे पड़ गया था हाथ धोकर।
एक्सक्यूज मी, तुम मेरे पीछे पड़ गई थी, वो भी हाथ और मुंह धो के। लगता है जो पीछे मिले थे ये वही भाई साहब की गाड़ी खराब हो गई है, गाड़ी छोड़कर चले गए हैं लगता है।
सूरज,
भाई साहब हमारी जीप खराब हो गई है, हमें आजादगंज तक छोड़ देंगे?
झूठ बोल रहे हैं, कुछ नहीं हुआ इनके जीप वीप को।
आप अंतर्यामी है क्या मैडम? आपको कैसे मालूम कि हमारी जीप को कुछ नहीं हुआ? और वैसे भी ये गाड़ी इनकी है ना, हम इनसे बात कर रहे हैं, आपको क्या परेशानी हो रही है?
अरे आप दोनों तो एक ही मंजिल के मुसाफिर हैं, बैठिए बैठिए प्लीज।
Thank you.
Suraj, इन लोगों के सामने तमाशा मत करो।
तमाशा नहीं कर रहे हम, प्यार करते हैं हम तुमसे।
और हम तुमसे नफरत करते हैं।
तुम्हें जो चाहिए था वो मिल गया ना, अब तो माफ कर दो।
सूरज, इन लोगों की नई नई शादी हुई है और हमारा इनकी गाड़ी में बैठना बुरा शगुन है।
ओह, जस्ट मैरिड, तो हमारी गाड़ी में बैठ जाती ना, हम भी बोर्ड लगा लेते जस्ट डिवोर्स्ड।
हमारा हाथ छोड़ो।
तुम्हारा हाथ छोड़ने के लिए नहीं पकड़ा था हमने। अगर तुम में हिम्मत है तो छुड़वा के दिखाओ।
सूरज, छोड़ो हमारा हाथ, नहीं तो हम शोर मचाएंगे।
शोर मचाओगी लेकिन कहोगी क्या, हम आपके हैं कौन?
और Chakor जी, आपको कोई परेशानी तो नहीं हो रही है? आप इन्हें जानती हैं ना?
हाँ जानते हैं हम।
सिर्फ जानती हो, सही बोलो ना, सच बोलो ना, ये बोलो कि हम वो आदमी हैं जो तुमसे बहुत प्यार करता है, जो तुम्हें कभी नहीं भूल सकता। क्या तुम हमें भूल सकती हो Chakor? इमली, हेलो इमली, क्या हुआ? इमली क्या हुआ तुम्हें? इमली तुम ठीक तो हो? क्या? कहाँ हो तुम? हम पहुंच रहे हैं, हम पहुंच रहे हैं वहां पर। तुम अपना ख्याल रखना तब तक।
भाई साहब, गाड़ी थोड़ा जल्दी चलाइए ना, हमारे घर में एक इमरजेंसी है।
जी।
क्या हुआ इमली को?
सामान लोड हो गए विवान बाबू।
तुम सबको पता है ना कहाँ कहाँ डिलीवरी करनी है?
जी विवान जी मालिक। पर अगर विवान बाबू नाकाबंदी हुई तो उसका क्या करेंगे?
उसकी चिंता तुम हमें करने दो, कोई नहीं रोकेगा तुम्हें। बस माल सही जगह पे और सही टाइम से पहुंच जाना चाहिए, ठीक है?
जी विवान बाबू।
अरे रागनी, अभी तक तो डिलीवरी हुई भी नहीं और तुमने लड्डू बांटना शुरू कर दिए।
ये लड्डू डिलीवरी से भी बड़ी खुशखबरी के हैं।
कैसी बड़ी खुशखबरी?
आखिरकार Chakor और Suraj का तलाक हो रहा है विवान भैया। हमारी मानिए आप भी अपनी उस धोखेबाज पत्नी इमली को तलाक दे दीजिए, अपनी जिंदगी से निकाल बाहर फेंकिए, यही अच्छा होगा विवान भैया।
नहीं रागनी, हम उस धोखेबाज इमली को अपनी जिंदगी से आजाद नहीं कर सकते,
मगर क्यों?
क्योंकि अगर हमने उसे आजाद कर दिया और वो अपने बच्चे के बाप Suraj के पास वापस चली गई तो उसके तो मजे हो जाएंगे और हमारे लिए लड्डू भी बेस्वाद हो जाएगा। इसलिए हम चाहते हैं कि जितना दुख उसने हमें दिया है, जितना तड़पाया है, उससे ज्यादा दुख उसे मिले, उससे ज्यादा तड़पे वो। और ये तभी हो सकता है जब हम उसे तलाक ना दें। वो जिंदगी भर उस Suraj की रखेल बनी रहेगी और रखेल कैसी भी हो उसकी कोई इज्जत नहीं होती।
भाई साहब गाड़ी रोकिए।
इमली,
इमली।
इमली आंखें खोल इमली।